वाट इस कम्यूनिकेशन? संचार क्या है? हमें बात करना अच्छा लगता है कल्पना कीजिये कितना बोरिंग होगा हमारा दिन अगर हमें स्कूल में दोस्तों या घर पर अपने माता और पिता से बोलने का मौका न मिले हम बूल रूप से हर रोज सभी के साथ किसी न किसी रूप में संचार करते हैं लेकिन क्या बात करना संचार का एक मात्र तरीका है? नहीं क्या आप विश्वास करेंगे? अगर हम यह कहें कि गूगल पर कुछ खोजते समय भी आप संचार कर रहे हैं? हाँ, यह भी संचार या कम्यूनिकेशन है कम्यूनिकेशन के विभिन्य रूप हैं और हम हर समय उनका उप्योग करते हैं खाने की मेज पर अपने पिता के साथ बातचीत मौखिक यानि वर्बल कम्यूनिकेशन का एक उधारण है लेकिन लड़ाई के बाद अपने दोस्त के हावभाव देखकर जब आप समझ जाते हैं कि आपके और दोस्त के बीच में कुछ गड़बढ है तो यह गैर मौखिक संचार यानि नौन वर्बल कम्यूनिकेशन का एक उधारण है आपका दोस्त आप पर अपने गुस्से को मूँ मोडने, आखे न मिलाने आदी के जरिये व्यक्त करता है और आप इन नौन वर्बल संकेतों को भाप सकते हैं और समझ सकते हैं कि वो आपसे नाराज है सही सूचना को सही ढंग से एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक पहुचाने को ही संचार यानि कम्यूनिकेशन कहते हैं ये बोलकर, लिखकर या किसी अन्यमाध्यम के जरिये किया जा सकता है कम्यूनिकेशन कई प्रकार का होता है जब आप एक कॉल करते हैं तो आप मौखिक संचार यानि वर्बल कम्यूनिकेशन में भाग ले रहे होते हैं जब आप अखवार पढ़ रहे होते हैं या इंटरनेट से एक रेसिपी पढ़ रहे होते हैं तो आप लिखित संचार यानि रिटन कम्यूनिकेशन के माध्यम से जानकारी ले रहे होते हैं वर्बल, नॉन वर्बल, रिटन या द्रिश्य यानि विजुल साधनों के माध्यम से जानकारी साजा की जा सकती है TV या Billboard पर दिखाई देने वाले विज्यापन भी एक प्रकार का कम्यूनिकेशन है स्वाधिश चौकलेट का विज्यापन या पलसर बाइक का पोस्टर ये भी आपके साथ संभाद करने और आपको प्रभावित करने के साधन है इस प्रकार के communication को visual कहा जाता है और यह digital माध्यम जैसे Instagram, photo album, filmे या आपके दोस्तवारा बनाए गए एक card के माध्यम से भी संभव हो सकते है इसके अतिरिक्त communication प्रक्रिया में कितने लोग शामिल है इस संदर में भी संचार में भिन्नता हो सकती है यह एक व्यक्तिगाद चिट्चाट हो सकती है जो one-to-one communication है यह एक group discussion हो सकता है जो one-to-group communication है और यह एक classroom या concert जैसी बड़ी सभा के बीच communication हो सकता है जो एक से अनेक या one-to-many के बीच का communication है यह सब आमने सामने या digital माध्यमों की मदद से दूरी होने पर भी हो सकता है हमें communication की आवशक्ता क्यों है? यह अक्सर कहा जाता है कि हमें सही ढंग से समबाद करने की आवशक्ता है क्योंकि communication न केवल हमें अपनी भावनाओं को व्यक्त करने में मदद करता है बलके लोगों को एक दूसरे के करीब भी ला सकता है हम communication का उप्योग जानकारी साजा करने, टिपणी करने, प्रशन पूछने, इच्छाएं और आवशक्ताएं व्यक्त करने, सामाजिक संबंध विक्सित करने आदि के लिए करते हैं अच्छी communication skills हमारी ऐसे मदद कर सकती है लोगों को समझाने में, स्पष्ट जानकारी देने या प्रदान करने में, और जानकारी प्राप्त करने में अच्छी communication skills एक कार्याले के सही ढंग से चलने और टीमों को एक साथ जोडने में कामाती हैं एक दूसरे से बातचीत न कर पाने पर गलत फैमी और निराशा पैदा हो सकती है सही ढंग से समवाद न करने से देनिक जीवन में गंभीर नुकसान हो सकता है और व्यक्तिगत और पेशेवर दोनों शेत्रों में रिष्टे बिगड सकते हैं इसलिए कम्यूकेशन स्केल्स को सुधारना महत्वपूर्ण है आखिरकार कम्यूकेशन ही तो है जो हम सब को एक साथ जोड़े रखता है